हाय एवरीवन, आज हम देखेंगे कि कैसे हम टैली के सॉफ्टवेयर को, जो टैली का ओरिजिनल tally prime का लेटेस्ट वर्जन है, उसको कैसे लोवेस्ट प्राइस में परचेज कर सकते हैं और कैसे आप सही डिसीजन ले सकते हो कि कौन सा प्लान आपके लिए सूटेबल है। सबसे पहले देखो, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। आपको गूगल करोगे तो बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी, बहुत सारी सेकंड वेबसाइट्स होती हैं। आपको जाना है tally solutions डॉट कॉम पे। ये वेबसाइट का नाम है टैली सॉल्यूशंस डॉट कॉम, ठीक है। उस पर जब टैली सॉल्यूशंस पे जाएंगे, वहाँ पे प्राइसिंग सेक्शन में ऊपर मेन्यू पे क्लिक करना, यहाँ पे प्राइसिंग पे आप आ जाओगे। तो प्राइसिंग पे ये आपको प्राइसिंग यहाँ पे दिख जाएंगी। ये प्राइसिंग पहले पुरानी प्राइसिंग है, मतलब ये वाली प्राइसिंग है टेंथ फरवरी तक के लिए। देखो ऊपर यहाँ पे मेंशन होके आ रहा है नोटिफिकेशन कि टेंथ फरवरी 2024 से इसकी प्राइसिंग इंक्रीज़ हो रही है, करेक्ट है। तो यहाँ पे प्राइसिंग इसकी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी, जिसको हम समझते हैं कि आपके लिए कौन सी प्राइसिंग किस तरीके से बेनिफिशियल है। तो ये जो मैं आपको कैलकुलेशन दिखा रहा हूँ ना, ये न्यू प्राइसिंग के ऊपर ही शो कर रहा हूँ। आप पुरानी प्राइसिंग पे अकॉर्डिंगली थोड़ा सा कैलकुलेट अपने आप कर लोगे तो अगर बाई चांस आप पहले परचेज कर रहे हो ना टेंथ फरवरी से, तो आप देख सकते हो अपनी कैलकुलेशन करके, और ज़्यादा डिसीजन मेकिंग में फ़र्क नहीं आएगा। इस चीज़ को ऐसे समझो कि आफ्टर टेंथ फरवरी जो इसके प्राइसिंग होंगे ना सिल्वर वेरिएंट के, मैं ऑप्शन आपको पहले बताता हूँ कि ऑप्शन कौन-कौन से रहते हैं। इसमें एक वर्जन आता है इनका सिल्वर के नाम से, एक आता है गोल्ड। गोल्ड वाला आपके लिए रेलेवेंट नहीं होगा जब तक कि आपका एक काफ़ी बड़ा बिजनेस नहीं है, आपको मल्टीपल लाइसेंस रिक्वायर्ड नहीं होते हैं, एक लैन बेस पे मल्टीपल पीसी आपको रन नहीं करने, तब तक आपके लिए गोल्ड रिक्वायर्ड नहीं होगा। आपको रिक्वायर्ड होगा सिल्वर, ठीक है। आपको जो लेना है, परचेज करना है वो सिल्वर, क्योंकि गोल्ड के प्राइसिंग बहुत हाई रहते हैं कंपेरेटिवली। अगर हम यहाँ पे देखें तो गोल्ड के प्राइसिंग फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के हैं, तो गोल्ड आपके लिए रेलेवेंट नहीं होगा। अगर गोल्ड है तो कैलकुलेशंस को समझ लो, सिल्वर वाले के हिसाब से आप कैलकुलेशन कैलकुलेट करके और डीलर से बात कर सकते हो। हमें जो बात करनी है सिल्वर, सिल्वर हमारे सारे वर्क सॉल्व कर देता है। अब सिल्वर के अंदर हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, ठीक है। ऐसे ही गोल्डन के, गोल्ड के अंदर भी है, हमें सिल्वर के अंदर समझना है। एक आता है रेंटल, एक आता है वन टाइम पेमेंट वाला, जिसको स्टैंड अलोन भी बोलते हैं, ठीक है। रेंटल में क्या है कि आपको पर मंथ पेमेंट करनी है, मंथली पेमेंट करनी है। और इसमें क्या है, आपको सिंगल टाइम पेमेंट कर दी आपने और उसके बाद कभी दोबारा पेमेंट नहीं करनी। बट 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 यहाँ पे एक कैच है, तो उस चीज़ को भी समझेंगे। मतलब फ्रंट एंड पे देखने पे ऐसा लगता है कि वन टाइम पेमेंट है और हो गया, लेकिन वो हाफ ट्रूथ है, पूरा ट्रूथ नहीं है। अब यहाँ पे देखो रेंटल है, रेंटल का प्राइस हो जाएगा सेवन फिफ्टी पर मंथ, ठीक है। जिसको अगर हम बारह महीने में देखें तो वन ईयर में आप कितना पे कर रहे हो, नाइन थाउजेंड रुपीज़ पे कर रहे हो। जबकि स्टैंड अलोन का प्राइस हो जाएगा ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। मतलब यहाँ पे वन टाइम अगर आपको पेमेंट करके सॉफ्टवेयर लेना है तो उसको कितने साढ़े बाईस हज़ार रुपये आपको पे करने रहेंगे, तब आपको सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। और टैली का जो सिल्वर वाला वेरिएंट है वो आपको मिल जाएगा और उसकी पेमेंट आपको दोबारा नहीं करनी है। रेंटल वाले में क्या है कि आपको हर साल नौ हज़ार रुपये पे करने होंगे, ठीक है।
इसमें जीएसटी अलग है, अट्ठारह परसेंट का जीएसटी अलग है, उसको मैं कैलकुलेशन में नहीं ले रहा हूँ क्योंकि किसी किसी बिजनेस को वो जीएसटी का क्रेडिट ले लेते हैं तो उस कॉस्ट को उनका मैटर नहीं करता है और ऑल ओवर डिसीजन में उसका भी कोई ऐसा ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं आएगा। अब यहाँ पे स्टैंड अलोन में क्या होता है, ये तो आपकी वन टाइम पेमेंट है, लेकिन इसके अलावा ना आपको साढ़े चार हज़ार रुपये, फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ हर साल देने होते हैं, जो इनके एक तरीके से T S S I think इसको बोलते हैं। इसमें मैं एक सेकंड देख देता हूँ, आपको दिखाता भी हूँ कि ये चीज़ कहाँ मेंशन है इसमें। Just give me a moment. ये रही Tally Software सर्विसेज, ठीक है। अभी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ आपको देने होते हैं सिल्वर के, बाद में आपको साढ़े चार हज़ार रुपये पर ईयर देने हुआ करेंगे। ये इसमें देना होता है जिसमें बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। ये एक्चुअल में इसलिए होता है कि टैली के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर में अपडेट्स आए होंगे वो सभी अपडेट्स आपको मिलते रहें। अगर आप ये पेमेंट नहीं करोगे तो सॉफ्टवेयर आई थिंक आपके पास रहता है, बट उसमें आपको अपडेट्स नहीं मिल पाएंगे। तो एक तरीके से साढ़े चार हज़ार रुपये आपको पे करने हैं। अगर आप नौ हज़ार रुपये वाला लेते हो तो इसमें जो जो अपडेट्स आते रहते हैं वो आपको हैंड टू हैंड मिलते रहते हैं। तो यहाँ पे नाइन थाउजेंड के अंदर आपको कोई एडिशनल पेमेंट नहीं करनी है साल की। अच्छा, अगर हम देखते हैं, सिर्फ आप कंपेयर करते हैं कि अब आपको लिए कौन सा सस्ता रहेगा। स्टार्टिंग में देखने पे तो लग रहा है कि रेंटल बेनिफिशियल है, स्टैंड अलोन हमारे लिए महंगा है, बट एक्चुअल में कैलकुलेशन करके देखते हैं ना कि लॉन्ग टर्म में हमारे लिए कौन सा बेनिफिशियल रहेगा। देखो, अगर सिर्फ आप एक साल में कंपेयर करते हो तो यहाँ पे आपने नाइन थाउजेंड रुपीज़ दी और यहाँ पे आपने twenty two thousand five hundred rupees दिए। बात समझ में आई? यहाँ पे तो आपका सही है। नेक्स्ट ईयर आपको यहाँ पे प्लस नौ हज़ार रुपये और देने रहे, क्योंकि नौ हज़ार रुपये तो हर साल के देने हैं ना। तो टोटल अब तक आपने कितना स्पेंड कर दिया, एटीन थाउजेंड स्पेंड कर दिया। यहाँ पे आपको टी एस एस के चार्जेस देने हुए फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, जो मुझे लगता है टोटल करके हमारा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड का हो गया। कहीं कैलकुलेशन होगा तो एक बार देख लेना, वैसे सही होना चाहिए। थर्ड ईयर में फिर से आपको नाइन थाउजेंड रुपीज़ पे करने हुए, यानी कि इसकी टोटल पेमेंट हो गई ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़। यहाँ पे आपको क्या हुआ, फिर से फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करने हुए। हर साल आप टी एस एस के चार्जेस तो पे कर ही रहे हो, तो ये हो गए थर्टी वन फाइव हंड्रेड। यहाँ पे आपको फिर से नाइन थाउजेंड नेक्स्ट ईयर के पे करने हुए, तो इसके टोटल आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड। यहाँ पे फोर्टी फाइव हंड्रेड देने हुए, ठीक है, और ये हो गया थर्टी सिक्स थाउजेंड। मतलब अगर हम यहाँ पे एक चीज़ देखते हैं ना, पहले साल अगर आप शॉर्ट टर्म में देखते हो तो सिर्फ एक साल के अंदर अंदर तो ये आपको फ़ायदा दे रहा है, यहाँ पे आपको सिर्फ नौ हज़ार रुपये खर्च करने पड़े। दो साल भी अगर आप चला रहे हो तो ये आपको सस्ता पड़ रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपने दो साल के अंदर टोटल एटीन थाउजेंड रुपीज़ दिए, जबकि अगर स्टैंड अलोन ले रहे हो तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ आप पे कर रहे हो। तीन साल के अंदर भी ये रेंटल हमें सस्ता रह रहा है, क्योंकि यहाँ पे थर्टी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड देना पड़ रहा है, जबकि यहाँ पे आपको रेंटल में सिर्फ ट्वेंटी सेवन थाउजेंड देना है।
चार साल बाद अगर पूरे चार साल में देखते हैं तब जाकर ये दोनों हमारे लिए बराबर हुए। मतलब चार साल के बाद ऐसा हुआ कि हम वन टाइम पेमेंट कर रहे थे या रेंटल ले रहे थे, टोटल कॉस्ट हमारी इक्वल आई। अब मैं अगर फिफ्थ ईयर में बात करता हूँ, पाँच साल में, तो यहाँ पे आपको नाइन थाउजेंड ऐड हो जाएंगे, जबकि यहाँ पे सिर्फ आपके फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ ऐड होंगे। अब यहाँ पे फ़र्क आ गया है। यहाँ पे अब जैसे ही चार साल के आगे चलते जाओगे ना, तो स्टैंड अलोन आपके लिए सस्ता हो जाएगा। अगर आप चार साल से कम पीरियड के लिए देख रहे हो कि अभी मैं तीन साल चार साल के लिए ही सिर्फ कंसिडर कर रहे हो, तो आपके लिए रेंटल बेटर है। आपके लिए कौन सा बेटर है? रेंटल। बट अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हो, आप देख रहे हो कि मुझे तो Tally Software ले लेना है और इसको तो मैं अब हमेशा यूज़ करूँगा, तो पाँच साल तक तो ये थोड़ा सा आपको महंगा रहेगा, बट पाँच साल बाद फिर ये आपके लिए सस्ता होना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हर साल आप नौ हज़ार रुपये दे रहे होंगे, जबकि यहाँ पे हर साल सिर्फ साढ़े चार हज़ार रुपये दे रहे होंगे। ठीक है, तो ये फ़र्क आपको कंसिडर करना है। अगर आप अभी नए स्टूडेंट हो, नए लर्नर हो या अपने बिजनेस के लिए अभी ले रहे हो और आपको कंफर्म नहीं है, एकदम इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट आप नहीं कर पाओगे, तो दैट्स टोटली ओके, आप रेंटल पे जाओ। बट अगर आप अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर रहे हो या अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो और आपको लगता है कि ठीक है ये वन टाइम पेमेंट है ना, मैं पे कर देता हूँ, तो आप लो, क्योंकि पाँच साल बाद ये आपको सस्ता, क्योंकि पाँच साल के बाद अगर आप देखो ना, दस, आपने इसको दस साल भी यूज़ किया, टेन ईयर्स भी यूज़ किया, तो फाइव ईयर्स में आपने forty five hundred rupees per year save कर लिए। बात समझ में आ रही है? तो आपने बहुत ज़्यादा अमाउंट सेव कर लोगे अगर पाँच साल के बाद इस पर जाने लगते हो। तो यहाँ पे ये डिसीजन आपका है। ये कैलकुलेशन कभी मैंने Youtube पे देखी, किसी की मुझे नहीं दिखी। आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि yes it was helpful for you, और बाकी के साथ भी शेयर करना मुझे भी अच्छा लगता है फिर।